PUBG बंद करने के फैसले के दो घंटे के अंदर दो बिलियन डॉलर्स का नुकसान 10 सेंट पिचर्स को हुआ है मगर उसकी सेहत पर कोई फरक नहीं पड़ता ये नुकसान चाइना की गवर्मेंट आराम से पूरा कर लेगी जो असली साजिश है चाइना की गवर्मेंट की वो इससे बहुत आगे की है और इसके लिए वो हजारों बिलियन डॉलर्स भी कुर्बान करने को तयार है चीन का सबसे पॉपुलर गेम के दो वर्जन बनाए जाते हैं एक चीन के अंदर खेलने के लिए और एक चीन के बाहर पूरे विश्व के अंदर खेलने के लिए इसके पीछे बहुत बड़ी साजिश चुपी हुई है बारा साल के एक बच्चे को आप भाड़े का अपरादी लूट खसोट की ट्रेनिंग देते हैं और दूसरे बच्चे को आप देश हित के अंदर देश की सेना को सपोर्ट करने की ट्रेनिंग देते हैं आपको क्या लगता है कि फ्यूचर के अंदर जाकर कौन सा बच्चा द वो वरजन नहीं खेला जाता, जो जाईना के बाहर खेला जाता है क्योंकि वो वरजन, वहां के साईकलोजिष्ट ने प्रूव किया है कि ये समय की और दिमाग की बरबादी करता है हानी करता है और प्रोडक्टिविटी को लॉस کرता है आज के समय जो 12 से 18 साल के बच्चे हैं उनको एक ऐसे रस्ते के उपर डाल दिया जाए जिस रस्ते के बाद में वो वापस न आ पाएं और फ्यूचर के अंदर जाकर उनके हर एक जो निर्ने है वो इससे प्रभावित हो एक ही गेम के दो वर्जन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर हिंसा को बढ़ावा नहीं दिया जा रहा और देश भक्ती बताया जा रहा है जो चाइना की एर फोर्स को सपोर्ट करने के लिए वहाँ के लोगों को ट्रेन किया जा रहा है देश के जाने माने नियूरो साइकाटरिस डॉक्टर विकरम बगडिया जो सरकारी जो जेल के अंदर भी डूटी लगते हैं क्रिमिनल्स के साथ में भी उनका अच्छा इंटरेक्शन है उनके दिमाग के उपर नजर रखते हैं उनका ये कहना है कि इस समय बहुत सारे क्राइम्स जो एसोसियेटिड हैं वो वीडियो गेम की वॉयलेंस के साथ में देखे जा रहे हैं ऐसे पेरेंट्स उनके पास में आ रहे हैं जो अपने बच्चे का व्यवार्ट के अंदर चेंज दिखाई देने की शिकायत कर रहे हैं और साथ ही के अंदर उनका व्यवार बहुती आपती जनक होता जा रहा है मार्च 2019 के अंदर भी एक और रिपोर्ट पब्लीश ह जोई थी जिसके अंदर पब्जी के उपर बैन लगने की बात उठाई गई थी क्योंकि इसकी वज़े से बच्चों का दिमाग काफी हद तक खराब हो रहा है और वो साइकोपैथ तक बनते जा रहे हैं अब इस बात को समझना जरूरी हो जाता है कि केवल इंडिया के अंद 45,000 रुपए तक खर्चा हो जाता है इस गेम को खेलने का जो ज़्यादा तर लोग नहीं करते सेलूलर डाटा इंडिया में बहुत सस्ता है जितना उनको एक दिन में पैसा देना पड़ता है यहां पर पूरे महिने का रिचार्ज चल जाता है इसकी वज़े से यहां पर PUBG प रही है अलग-अलग टॉप कंपनियों के अंदर काम करने वाले दो साइबर एक्सपर्ट्स आशीश मित्तल और मुकेश कुलहरी से बात की गई तो उन्होंने बहुत ही चौकाने वाले खुलासे किये जितना डाटा आप इस्तेमाल करते हैं अपने मोबाइल से उतना ही कंप बहुत वहां पर खरिदारी करता है तो इतना ज्यादा पैसा चाइना आखिर लगा क्यों रही है इंडिया के उपर और यहां के लोगों को उससे क्या नुकसान हो रहा है अब इस जानकारी को देखिए कि चाइना के अंदर जुआ खेलना पूरी तरीके से प्रतिबंदित है पकड़ कर जेल में डाल दिया जाता है अब इस बात पर नजर डालिए कि चाइना में जुआ पूरी तरीके से प्रतिबंदित है और साथ ही के अंदर पबजी का हिंसक सरूप भी प्रतिबंदित है मगर चीन की सरकार आखिर कर क्या रही है मकाव एक छोटा सा टापू है जह चैना के द्वारा ही संचालित कैसीनों जुआ खाने के अड़े चलते हैं चीनी सरकार अपने जगैपपर जुआ नहीं खेलने देती मगर अलग से ऍापू के उपर जुए खाने के अड़े बना रखे हैं जहां पर विदेशी आकर जुआ खेल सकते हैं साथ ही कमबोडिया के अंदर करप्शन का बुरा हाल है वहाँ पर चाइना के बहुत सारे कैसीनों खुले पड़े हैं जो बात कमबोडिया के साथ में चाइना कर रहा है वो कल को नेपाल के साथ में होने वाली है अल जजीरा ने इसके उपर व्यापक खबर छापी है और साथ ही में कमबोडिया के बहुत चिंता जनक हालाताओं को सामने लाया है उनके अनुसार वहाँ पर 90% तक बिजनस के उपर चाइना का कबजा हो चुका है और एक प्रकार से यह अमेरिका के लास विगास की तरीके से एक जगय बनने वाली है जहाँ पर जुए खाने के अड़े होते हैं वहाँ पर अलग-अलग प्रकार के क्राइम होते हैं ड्रक्स होते हैं वहाँ की जो बहन बेटियां होते हैं उनके उपर गलत प्रभाव पड़ता है और ये सारा का सारा काम कमबोडिया के अंदर पड़ रहा है जो कल नेपाल के अं वो जितने भी चाइनीज लोगों को वहाँ पर गलत हरकत करते पकड़ते हैं, चाइना एक प्लेन के अंदर बिठा कर उनको अपने देश वापस ले आता है। दूसरे की कंट्री के अंदर जाके कैसीनो खोल कर ड्रग्स का वहाँ पर व्यापार करना और वहाँ से सारा पैसा उठाके अपने कंट्री के अंदर ले आना। चाइना के तरीका है ये। उठाने के लिए, देश भक्ती जगाने के लिए अपने बच्चों को, राष्ट निर्मान की दिशा के अंदर ले जाने के लिए और दूसरा हिंसा, व्याबिचार, स्वार्थ, डकैती और एंटी सोशल बनने की अभी से उनको ट्रेनिंग दी जाने लगी। हमारे देश का वर्तमान वो है जो इस समय यहाँ पर बैठे लोग कर रहे हैं, सरकारे कर रही हैं, मगर भविश्य बारास से पच्चीस साल के युवा हैं, जो आने वाले समय में डिसाइड करेंगे, कि हम चाइना से आगे जाएंगे, या चाइना से पीछे रह जाएंगे। इस काम के लिए यहाँ पर 15 करोड रुपए अगर हर महीने चाइना इन्वेस्ट कर रही है, डाल रही है, बिगाडने के लिए, दिमाग कराप करने के लिए, तो ये एक बहुती छोटी रकम है, इस चीज से सावधान रहने की हमें जरूरत थी, और जो फैसला आया है पपज इनकी सरकार खुद दूसरी जगे जाके कर रही है, हमारे यहाँ के कानून सुस्त थे जिसका खायदा उठाया गया और यहाँ पर अलग-अलग प्रकार से चाइना की गुसपैट हुई, मगर अब सरकारे जागी है और हम जागे हैं तो ये भी कम नहीं है, आने वाले समय में चाइना से आगे निकलना है, ये काम सरकारे अकेली नहीं कर सकती, 12-25 साल के जो बच्चे हैं वो देश का भविश्य है, उनको डिसाइड करना है कि हम देश से आगे निकलेंगे, चाइना से आगे निकलेंगे या हम पीछे रह जाएंगे, ये बहुत बड़ी responsibility है, जो आज क युवाओं के लिए बहुत जरूरी है इसको उठाना, बहुत बहुत धन्यवाद जहिंद